कहानी शुरू होती है बाल्टिश नाम की एक खूबसूरत सहरशे। एक ऐसा सहर जहां सब कुछ मुम्किन ही नहीं बलकि जादूई भी लगता था पर समय के साथ चीजे बदली और ये बदलाओ बिलकुल भी अच्छा नहीं था। वहाँ एक बहुत बड़ा युद्ध हुआ जिसके बाद से बाल्टिस के लोगों ने विश्वास करना बंद कर दिया। को एक सिक्का दीता है ताकि वह बाजार से जाकर उनके लिए कुछ खाना ला सके। वह जल्दी से बाजार में जाकर अपने लिए मचलियां और ब्रेट करीदने लगता है। पर तभी अचानक से उसके हाथ से वह सिक्का फिसल कर दूर जाने लगा। और जब वह उसे पकड इसलिए वो अपने आपको अंदर जाने से रोक नहीं पाता, अंदर उसे एक लेड़ी मिलती है जो उसके बारे में पहले से ही बहुत कुछ जानती थी, उसके बारे में सब कुछ सुनकर पीटर को उस पर यकीन हो गया, वो लेड़ी उससे उसका सिक्का लेकर उसका हाथ देख और उससे कहती है कि उसकी बहन अभी भी जिन्दा है, ये सुनकर पीटर पूरी तरह से हैरान रह गया, वो उससे कहता है कि उसका परिवार एक युद्ध में मारा गया, लेकिन उसे एक फौजी ने बचा लिया, उस फौजी ने उसे बताया कि उसकी मा और बहन मारी गई, ल उस सोचने के बाद पीटर उससे पूछता है कि वो अपनी बहन को कैसे ढूंड सकता है जिसके जवाब में वो लेड़ी उससे कहती है कि तुम्हें एक एलिफेंट का पीछा करना होगा पर पीटर उसके जवाब से जरा भी खुश नहीं था क्योंकि उस पूरे सहर में कहीं भी कोई एलिफेंट नहीं था लेकिन वो लेड़ी बीना उसकी कोई बात सुने वहाँ से चली जाती है घर आने पर पीटर को फूजी से बहुत डाट परती है वो उससे समझाता है कि उसकी मा और बहन युद्ध में मारे गए थे और उसने अपनी आँखों से उन्हें मरते लगते थे और वो कमजोर होता जा रहा था लेकिन एक दिन उसने चुपके से उसकी वो बुक चुरा ली जिसके बाद से वो उनके ग्रूप का सबसे खुखार फौजी बना वो पीटर से कहता है कि जहां पे आराम होगा वहाँ पे कमजोरी होगी और जहां कमजोरी होगी वह कभी एक फौजी नहीं मिल सकता इसलिए वो पीटर से कहता है कि जो आज तुमने सुना एलिफेंट के बारे में वो सिर्फ एक कहानी है जिनका वास्तविक्ता से कोई लेना देना नहीं क्यूंकि अगर यहां कोई एलिफेंट होता पे कम से कम मार्च बंद करने को कहता है वहीं पीटर उसे बताता है कि आज उसे खाना ना लाने के लिए सजा मिली है और वो उसे उस एलिफेंट वाली बात भी बताता है कि उसका पीछा करने से उसकी बेहन मिल सकती है जिसे सुनकर मैटेन उसे भरोसा दिलाता है कि क्या पता तुम्हारी बाते सच सावित हो और तुम्हें सच में एक एलिफेंट मिल जाए वहीं उसी सहर में कहीं पे एक मैजिकल सो हो रहा था लेकिन वहां के जादुगर के परफॉर्मेंस से कोई भी संतोष नहीं दिख रहा था जिसे देखकर वो जादुगर और वो कुछ सोचकर अपना आखरी जादु दिखाने का बोलकर एक लेडी को अपने पास बोलाता है वो जादुगर एक सकती साली मंत्र पढ़ने का डिशाइट करता है कुछ ऐसा जो बाल्टीस को फिर से पहले जैसा बना दे पर उसका जादु कोई काम नहीं करता और दही भाग कर वापस से उसी रेड कलर के टेंट के पास जाता है पर वहां से अब वो टेंट गायब था वो वहां के लोगों से पूछने की कोसिस करता है पर किसी को भी इसके बारे में कुछ भी पता नहीं था पर वहीं वो लोगों से कल मैजिक सो में गिरे इलिफेंट के ब मिश्टर मेटियन से मिलता है वो भी इस बात से काफी खुस थे वो पीटर को उस elephant को उसके कैद से छुडाने में उसकी मदद करने को भी बोलता है इसके बाद वो जाकर फोजी को भी ये बात बताता है कि सहर में elephant आ चुकी है लेकिन वो अब भी उसकी सारी बातों को बकवास ही कह रहा था लेकिन अब पीटर अपना इरादा बना चुका था कि चाहे कुछ भी हो जाये वो अपनी बेहन को ढूंड करी रहेगा इधर जेल में बंद वो जादुगर भी अपने आप पे हैरान था कि उसके जादू से एलिफेंट कैसे आ गया उसके पास वो लेडी भी आती है जिसके उपर वो एलिफेंट गिरा था और वो जादुगर को इसके लिए कोस रही थी कि उसने जान बुचकर उसके उपर एक एलिफेंट गिरवाया पर वो जादुगर उसे बार-बार यकीन दिलाने की कोसिस कर रहा था कि उसका जादू सही काम नहीं करता वही मैटियन वहां की रानी कॉंटिस के पाज जाकर उस एलिफेंट के बारे में पूछता है कि उसे कहां रखा गया है लेकिन वहां उसे पता चलता है कि उस एलिफेंट को एक कैदी की तरह रखा गया है और हो सकता है कि इस राजजी की हिफाज़त के लिए वो उसे मार भी दे पर उसे छुडाने के लिए मैटिन के दिमाग में एक और आइडिया आता है वो उस देश के राज़ा को एलिफेंट के बारे में बताते हुए एक लेटर लिखता है क्योंकि उसे पता था कि राज़ा कभी बाल्टिश नहीं आया है और उन्हें मनुरंजन देखना बहुत पसंद है और अगर उन्हें ये पता चलेगा कि आसमान से एक एलिफेंट उनके सहर में गीरा है तो वो उसे देखने के लिए जरूर आएंगे और हुआ भी बिल्कुल ऐसा ही जैसे ही राज़ा को उसका लेटर मिला वो बाल्टिश जाने के लिए तयार हो जाता है सहर के सब लोग उनका अच्छे से स्वागत करते हैं वहाँ पीटर भी आया हुआ था उन्होंने एलिफेंट को अच्छे से कलर करके राजा के सामने पेस किया जिसकी वज़ा से एलिफेंट की आखों में कोई तकलीफ होने लगी और वो गुसे में पागल होने लगा सब डर के मारे इधर उधर भागने लगे और वहाँ के सैनिक उसे मारने ही वाले होते हैं कि पीटर वहाँ पर आकर उन्हें रोकता है और उस एलिफेंट की आग को एक गिले कपड़े से पोचता है ताकि वो सांथ हो सके वहाँ के सब लोग ये देखकर काफी हैरान थे वो एलिफेंट वहाँ पर रखे पानिशे अपने आपको नहलाता है और शांथ हो जाता है सब लोग ये देखकर तालियां बजाने लगते हैं कॉंटेस पीटर के पास आकर कहती है कि तुम क्यों न यहीं रहकर इस elephant की देख बाल करो पर पीटर इसके लिए मना करते हुए कहता है कि यह elephant उसकी तकदीर है जो उसे उसकी खोई हुई बहन से मिलवा सकती है इसलिए वो कॉंटेस से कहता है कि वो इस elephant को उसे सौब दे लेकि में पीटर को वहां के सबसे खतरनाक सिपाही से लड़कर उसे हराना था और इसके लिए राजा उसे अपनी तलवार भी दीता है मैटेन अपने घर पे पीटर को थोड़ी बहुत तलवार चलाना सिखाता है ताकि वो सिपाही से थोड़ा अच्छे से मुकाबला कर सके वही हम कि खोई हुई बैन एडेल को दीखते हैं जिसे सपने में एक एलिफेंट दिखाई दे रहा था वो जाकर ये बात वहां की सिष्टर को बताती है लेकिन वो सिष्टर उसे समझा कर फिर से सुला दीती है इधर उस एलिफेंट को भी अपने परिवार के सपने आ रहे थे जिसमे इन सबका कोई फाइदा नहीं होता और वो ये सोचकर वापस आ जाता है कि कल उसे लड़ना ही होगा अगले दिन सहर के सब लोग पिटर की लड़ाई देखने आये थे और उसका सामना वहां के सबसे खुखार सिपाही डिसमेट से होने वाला था लेकिन जब पिटर भाग रहा था ताकि उस बुक को लेकर वो डिसमेट को रोक सके खैर किसी तरह वो उससे बज़ता हूँ अपने घर से उस बुक को लाकर उसके सामने कर देता है जिसे देखकर डिसमेट अचानक से वहीं पर रुक जाता है उस बुक को देखकर उसे अपनी मा की याद आने ल उड़ कर दिखाना होगा और ये बोलकर वो वहाँ से चला जाता है पीटर उस एलिफेंट के पाज आकर कहता है कि उसे नहीं पता कि कल वो उलपाएगा भी या नहीं लेकिन उसे पूरी उम्मीद है कि वो उसे वहाँ से बहुत ही जल्द छुड़ा देगा एलिफेंट इंसान में बड़ी जल्दी पहुँचती है बाल्टिस के लोगों में एक बार फिर से पीटर की वज़ा से उम्मीद जाग रही थी कि कुछ भी नामुम के नहीं इधर एडेल को भी जब ये बात पता चलता है कि सहर में एक एलिफेंट आई है तो वो जल्दी से जाकर सिश्टर को ये बात बताती है और उसे वहाँ ले जाने को कहती है सिश्टर उसे सहर ले जाने के लिए मान जाती है वही पीटर अपनी अगली चुनोती यानि की उड़ने की तयारी कर रहा था लेकिन फोजी उसे बार बार ये करने से मना कर रहा था क्योंकि इसमें उसकी जान जा सकती ह लेकिन उसकी बात से नाराज होकर पीटर मिश्टर मैटियन के घर चला आता है वहाँ पहली बार पीटर ने अपनी लाइफ में इतना अच्छा खाना खाया जिससे उसकी आखे भराई इधर अडेल को लेकर सिश्टर उस सहर में आ चुकी थी पर वो वहाँ के लोगों से काफी डर रही थी उसे लगता था कि दुनिया सिर्फ जालीमों से भरी है इधर फौजी भी पीटर के वहाँ से चले जाने के बाद से काफी दुखी था और वो ये याद कर रहा था कि कैसे एक युद्ध के बीच में एक घर के अंदर उस सिष्टर के साथ वो और उसकी बेहन थी उसने पीटर को तो अपने साथ ले आया था मगर उस सिष्टर ने उसकी बेहन को अपने साथ ही रखा और जब वो वहाँ से कुछ दोर गए तो उसने देखा कि उसके घर में एक दमाका हुआ और उसने सुचा कि वो सिष्टर और पीटर की बहन उसमें मारी गई लेकिन वो दोनों जिन्दा थे और सिष्टर को ये लगा कि वो फौजी और पीटर मारे गए और इसी गलत फैमी में वो दोनों अलग हो गए अगले दिन सब पीटर को उड़ता हुआ देखने के लिए इकठा हुए थे वहीं राजा को जब ये पता चलता है कि जब से कॉंटिस का भाई युद्ध में मारा गया तब से वो कभी भी हसी नहीं इधर पीटर वहां के एक बिल्डिंग के उपर चड़कर वहां से कूच जाता है और देखते ही देखते उसके बैक से एक पैरासूट बाहर निकलता है जिसके मदद से वो हवा में ओड रहा था सारे लोग ये देखकर अचम बीथ थे वहां पे अडेल भी ये देखकर काफे खुस हो रही थी सारे लोग पीटर को अपने कंदों पर उठा लेते हैं और क्यूंकि अब वो दूसरी चुनाती पार कर चुका था इसलिए राजा उसे तीसरी चुनाती दीता है इस बार पीटर को किसी भी तरह कॉंटेस को हसाना था लेकिन ये काम सच में बहुत ही मुस्किल था अडेल वहां उस एलिफेंट से मिलकर पोचती है कि वो उसके सपने में क्यों आता था और वहीं वो पहली बार पीटर से मिलती है पर उसे जरब ही अंदाजा नहीं था कि यही उसका खोया हुआ भाई है तभी वहां पे वो सिश्टर आकर अडेल को ले जाती है और बहुत जल्द अगला दिन आ जाता है जब पीटर को कॉंटेस को हसाना था वो सब के सामने एक चुटकुला सुनाता है जिसे सुनकर खुद उस राजा तक को हसी नहीं आती पर कॉंटेस जान बुझकर हसने का नाटक करती है ताकि पीटर जीत जाए पर राजा इसे सही नहीं मानता और वो पीटर की हार को घोसित कर देता है पर पीटर उससे रिक्वेश्ट करता है कि वो प्लेज एलिफेंट को छोड़ दे क्योंकि उसकी भी फैमली है जहां उसे वापस जाना है पहले तो वो बस इसे इसलिए जीतना चाता था ताकि वो अपनी खोई हुई बहन को ढून सके लेकिन अब वो बस इतना चाता है कि इस इस एलिफेंट को उसकी फैमली के पास भीच दिया जाए पर राजा इसके लिए तैयार नहीं हो रहा था और वो एलिफेंट को पकड़ कर ले जाने को कहता है लेकिन वो elephant गुस्से से राजा के ऊपर पानी फेक दीता है जिसे देखकर contest जोर जोर से हसने लगी और उसी के साथ वहां के लोग भी ठाहा के लगाने लगे और राजा ने ये मान लिया कि आखिर कर वो contest को हसाने में सफल रहा वो उस elephant को पिटर के हवाले कर दीता है पिटर खुसी के मारे जाकर elephant के गले लग जाता है लेकिन उस elephant ने उसे उठा कर अपने सर पर बिठा लिया इसके बाद पिटर उस जादुगर के पास जाता और उस से elephant को वापस गायब करने को कहता है लेकिन उस जादुगर को खुद पर यकीन नहीं था कि वो ये कर भी पाए और उनके अंदर उसी की वज़त से उम्मीद की किरन एक बार फिर से जगी है और फिर सारे सहर वाले के सामने उस जादुगर ने अपनी सक्तियों से उस एलिफेंट को गायब कर दिया सब लोग ये देखकर काफ एखुस थे और तभी उनके उपर के जमे बादल छटने लगे और एक बार फिर से उनके उपर सूरज की रौशनी पढ़ने लगी तभी पीटर के पास एडेल आती और उससे कहती है कि वो एलिफेंट तो उसे उसके तकदीर तक पहुँचा सकती थी फिर उसने उसे जानी क्यों दिया तभी वहाँ पे वो सिश्टर आकर एडेल को ले जाने लगती है लेकिन तभी वहाँ पर वो फौजी भी आकर पीटर को साबासी देने लगता है और जब उसकी नजर उस शिश्टर पर पढ़ती है तो वो दोनों एक दूसरे को पहचान ज आते हैं, वो दोनों भाई भाई भेन आपस में मिलकर काफी खुस थे, और इसके बाद बाल्टी सहर एक बार फिर से पहले की तरह हो गया, जहां एक बार फिर से सब को जादू ही लगने लगता है, पीटर अपनी पूरी फैमली के साथ मिस्टर और मिसेस मैटीन के साथ ही रहन video and please subscribe to my channel and press that bell icon.